चलो। तो भाई हमने चैप्टर जो पढ़ा था वो चैप्टर यही था, पैसा पैसा क्यों करती है, पैसे पे क्यों मरती है। मनी के बारे में काफी कुछ हम लोग पढ़ रहे थे, यस और नो। तो मैंने आपको बताया था हाई पावर्ड मनी, मनी हमेशा हाई पावर्ड ही रहता है, वो लो पावर्ड कभी हो ही नहीं सकता। तो मनी सप्लाई में जो हमारा अगला कॉम्पोजिशन होगा M1 के बाद children, that would include M2, उसके बाद it is M3 and thereafter it is M4। इतनी कहानी सबको समझ में आ रही है? चलिए तो लेट्स कंटिन्यू फर्दर चिल्ड्रन। आप अपनी कॉपी में नेक्स्ट कॉम्पोजिशन पुट करेंगे टाइटल्ड एज M2। तो M2 कोई बहुत खतरनाक नहीं है, बस याद रखना है आपको मैंने चार कैटेगराइजेशंस बताए थे। क्या क्या कैटेगराइजेशंस बताए थे, मैं फिर उन कैटेगराइजेशंस को एक बार नोट डाउन कर रहा हूं सबके लिए। अपनी कॉपी ओपन कर लीजिए, आपने लास्ट क्लास में वो कैटेगराइजेशंस लिखे थे। सबसे पहला कैटेगराइजेशन, हो सकता है नंबर मिसमैच कर जाए मेरा, इट वाज करेंसी, कहने का मतलब cash in the form of notes and children coins. और ये दो लोगों के पास होते थे, one is called as individuals and other is called as firms. Due apologies to the bad handwriting, अब इस उम्र में सुधर नहीं सकती है। देयर आफ्टर चिल्ड्रन हम बात करते थे बैंकिंग सिस्टम की, जो बैंक्स के थ्रू चलता है इंडिया में, and other is through post offices. याद होगा सबको। बैंक में आप दो तरह का मनी डिपॉजिट करते थे। कौन से दो तरह का मनी डिपॉजिट करते थे? वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड। एक पैसा आप रखते हैं in your saving account if you are an individual, and if you are a business firm you keep some money in current account. जब जरूरत पड़ेगी आप पैसा निकाल लेंगे। अब ये मत बोलिएगा सर परसों रात को ढाई बजे पैसे की जरूरत पड़ी, I went to bank as per your advice, bank का शटर बंद था। आप एटीएम मशीन से मनी विड्रॉ कर सकते हैं। एंड देयर आफ्टर आप बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट मेंटेन करते हैं, which is called as what, term deposit और एफडीआर। समझ में आ गया? पोस्ट ऑफिस के साथ भी कहानी कुछ ऐसी है, और पोस्ट ऑफिस में भी सो कॉल्ड आप ओपन करते हैं सेविंग अकाउंट, बट चिल्ड्रन इंडिया में पोस्ट ऑफिस बैंक का तो काम करता है, बट करंट अकाउंट जैसा पोस्ट ऑफिस में कुछ नहीं होता, क्योंकि पोस्ट ऑफिस को ओरिजिनली किस लिए बनाया गया था, everybody knows, dispatch of letters, parcel and all that. But देखा गया कि भाई गांव वगैरह में भी लोगों को बैंकिंग एक्टिविटीज करनी है, तो अब गांव में बैंकिंग एक्टिविटीज कैसे होंगी, वहां पे बैंक सेटअप करना पॉसिबल नहीं है, बहुत पैसे लगते हैं, तो पोस्ट ऑफिस को हमने ये अथॉरिटी दे दी। आप किसी गांव में जाके पोस्ट ऑफिस से 500 करोड़ लोन मत मांग लीजिएगा कि मेरे को अडानी पावर जैसी इंडस्ट्री सेटअप करनी है। पोस्ट ऑफिस आपको कोई भी लोन वगैरह नहीं देता। एंड चिल्ड्रन पोस्ट ऑफिस में भी you have what is called as term deposit Thereafter post office में भी you have fixed deposit receipts, national saving certificates, Kisan Vikas Patra, एक नई चीज ऐड कर रहा हूं, public provident fund and Sukanya Samriddhi Yojana. तो इतना लोग फिर से अपडेट कर दें जिनकी कॉपी में ये नहीं है या जिन्होंने लास्ट क्लास मिस की थी, क्विकली। फिर इसी से M two, M three, M four समझा जाएगा। तो करेंसी नोट किसके किसके पास होता है सबको पता है, बैंक के पास भी होता है, वगैरह वगैरह वगैरह। चलें आगे। अब M2 इसी में से बनेगा और पहले ये समझ लेते हैं कि M1 में क्या क्या था, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Currency note, cash and coin held with the individuals and public, ये था। इंडिविजुअल्स जो सेविंग अकाउंट में पैसा रखते हैं और बिजनेस कम्युनिटी जो करंट अकाउंट में पैसा रखती है वो था। एंड बैंक वाले अपना भी कुछ सरप्लस पैसा आरबीआई के पास रख देते हैं बिकॉज दे फील लाइक कि हमें इस पैसे की जरूरत नहीं है, अननेसेसरी पड़ा रहेगा, कुछ अर्निंग तो होगी नहीं, तो we'll give that money to RBI. RBI उन बैंक्स को पैसा देगा जिनको इसकी जरूरत होगी। और क्या आरबीआई फ्री में पैसा दे देगा? नो। तो आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हैं, मैं एचडीएफसी हूं और जूम हमारा आरबीआई है। तो हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया होने के नाते आरबीआई को अपना सरप्लस 5 लाख करोड़ रुपए दे दिया। आरबीआई ये पैसा एचडीएफसी को दे देगा at 9% rate of interest. What? HDFC आगे ये पर्सनल लोन बांट देगा 12-14% पे, 14% एचडीएफसी कस्टमर से लेगा, 9% आरबीआई को देगा, आरबीआई उसमें से 6% एसबीआई को दे देगा और 3% अपने पास रखेगा। और हम बच्चों को क्या गलत पढ़ाते हैं? RBI is a non profit making institution. भैया कोई भी चीज नॉन प्रॉफिट मेकिंग नहीं होती है। माँ बाप भी बच्चे को पालते पोसते हैं तो अपने बुढ़ापे के लिए, ताकि कम से कम चिता को आग देने एटलीस्ट आ जाएगा। समझ में आई बात कि नहीं? तो every activity is an economic activity. ये हमारे अल्फ्रेड मार्शल साहब ने, एडम स्मिथ साहब ने, लियोनल रॉबिन साहब ने और अंकल पॉल ने बोला था। अंकल पॉल कौन है सर? पॉल सैमुअल्सन। अगर आपने 11th में इनकी डेफिनेशंस पढ़ी हो तो every activity is economic activity. खोपड़े में बात गई। तो जो पैसा आरबीआई के पास बैंक्स का होता है, जिसे बैंक चाहे तब जब भी ले ले, it is also called as M one. सुनाई पड़ गई बात? चलिए अब आते हैं बच्चों M2 पे। देखिए M2 में क्या लिखा है, ध्यान से सुनिएगा। M1 तो होगा ही होगा, और सेविंग अकाउंट कौन सा वाला लेना है? पोस्ट ऑफिस का। कमर्शियल बैंक का सेविंग अकाउंट आपको यहां नहीं लेना, क्योंकि ऑलरेडी वो M1 के अंदर पहले से जुड़ा हुआ है। समझ में आ गई बात? तो मैं पूरी डेफिनेशन M2 की यहां पे लिखता हूं जो आपको M1 के साथ मिलेगी। तो M1 में क्या क्या था चिल्ड्रन हमारे पास? Coins, currency with the public.
चलिए तो मैं सिर्फ इतना ही लिखूंगा, करेंसी विद पब्लिक। पब्लिक की बात करें तो इंडिविजुअल्स और business community. Demand deposits of commercial bank, demand deposits of commercial bank का मतलब होता है whatsoever money is kept in banks in मेरे आपके सेविंग अकाउंट में और बिजनेसमैन के कौन से अकाउंट में, करंट अकाउंट में, प्लस जो भी पैसा आरबीआई के पास किसी भी बैंक ने रखा हुआ है, व्हेनसोएवर बैंक वांट्स ये पैसा निकाल लेगा, और इसमें आप प्लस क्या कर देंगे, पोस्ट ऑफिस का सेविंग अकाउंट। समझ में आया? तो M2 की डेफिनेशन की अगर हम लोग बात करें तो उसमें क्या-क्या आएगा, let's see children, let's see. उसमें ये पूरा आ जाएगा, उसमें सो कॉल्ड ये पूरा आ जाएगा एंड ये आ जाएगा। समझ में आई बात? M2 में क्या-क्या आएगा? Coins and currency note, cash वगैरह सब कुछ। पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट तो होता नहीं पोस्ट ऑफिस में, पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट पे रखा हुआ पैसा एंड कमर्शियल बैंक के सेविंग और करंट अकाउंट दोनों, प्लस आरबीआई के पास जो कमर्शियल बैंक का सरप्लस पैसा होगा, जब चाहे कमर्शियल बैंक उसे ले सकता है, ये सारी चीजें आ जाएंगी। तो कौन सी चीजें एक्सक्लूड हो रही हैं M2 में चिल्ड्रन? लॉन्ग टर्म डिपॉजिट्स, चाहे वो बैंक में हो चाहे पोस्ट ऑफिस में हो, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं? लिक्विड फॉर्म की। किसकी बात? लिक्विड फॉर्म। बात समझ में आ गई? अब यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, M1 constituted this and this, M2 consti-, sorry, this and this, M2 constituted this, this as well as this. अब लोग बोलेंगे सर M1 में पोस्ट ऑफिस का सेविंग अकाउंट क्यों नहीं आया? बच्चों पोस्ट ऑफिस होता है, कभी अगर आपने विजिट किया हो, बड़े फटे चीथड़े हाल में होता है ये। फूक दे अगर दो चार लोग एक साथ जाके तो छत गिर जाती है उसकी। और जो इनके एम्प्लॉइज होते हैं वो वन इज टू वन के रेशियो में होते हैं, मतलब सर एक पैर जमीन पर एक कब्र में, एकदम ये लोग वो म्यूजियम से एम्प्लॉइज उठा के लाते हैं अपने। बैंक वाले देखने में थोड़े ठीक ठाक लगते हैं, डेली नहा के आए हैं, पोस्ट ऑफिस वाले बेचारे वही फटे चीथड़े हाल में रहते हैं एकदम, इनका एनवायरमेंट ही वैसा होता है। तो पोस्ट ऑफिस से जब आपको पैसे चाहिए, मान लीजिए आपके पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट में एक लाख रुपए रखा है, आप जाइए दिन में ग्यारह बजे पोस्ट ऑफिस और बोलिए मेरे को पचास हजार चाहिए, अरे पैसा आज है नहीं, आज रिक्वेस्ट दे दीजिए, कल हेड ऑफिस से मंगवा के दे देंगे। तो पोस्ट ऑफिस का सिस्टम अभी इंडिया में इतना स्ट्रांग नहीं हुआ कि सेम डे आपको ढेर सारे पैसे दे दे। दैट्स वाई इसे किस डेफिनेशन में इंक्लूड किया गया है? M2 में। बैंक के पास कोई प्रॉब्लम ही नहीं है क्योंकि बैंक में ट्रांजैक्शंस की फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा होती है। ये ज्ञान इसलिए दे रहा हूं, वाइवा में यही सब पूछा जाएगा आपसे।
इवन आपसे बोर्ड में पूछा जा सकता है why post office saving deposit is constituted under M2 and not M1. तो आपका आंसर ये होगा because frequency of monetary transaction in post office is comparatively less as seen in banks. तो बैंक आप जाइए, आपके अकाउंट में एक लाख रुपए, बैंक मैनेजर दो मिनट में पैसा देगा आपको, बट पोस्ट ऑफिस के पास इतना कैश होता ही नहीं है। क्यों नहीं होता सर? क्योंकि पोस्ट ऑफिस प्राइमरली सेविंग का काम करते हैं, वो डिसबर्समेंट ऑफ लोन वगैरह का काम नहीं करते। इंडिया का कोई पोस्ट ऑफिस आपको लोन नहीं देगा क्योंकि आरबीआई ने उनको लोन देने के लिए अलाउ नहीं किया हुआ है। तो post office is an institution जो लो इनकम ग्रुप के मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस के एक्सचेंज के लिए बनाया गया था। Rural areas, small town areas and district में ये ज्यादा एक्टिव है। तो ऑब्वियस सी बात है, अब आपके घर में हाउस हेल्प आ रही है, पोस्ट ऑफिस में उन्होंने सेविंग अकाउंट खोल लिया, पांच छह हजार रुपए महीने का जमा होता है, तीन चार हजार वो विड्रॉ कर लेते हैं। क्या उन्हें दो चार करोड़ की जरूरत है? नो। तो post office primarily accepting deposit का काम करता है, लेंडिंग लोन का काम नहीं करता। तो उनके यहाँ कैश का डिसबर्समेंट बहुत ज्यादा नहीं है, इसलिए लोग उनसे पैसा लेने आते नहीं, क्योंकि उनका सिस्टम ही नहीं है लोन देने का, इसलिए वो ज्यादा कैश अपने पास रखते ही नहीं है। समझ में आ गई बातें? पीपल अंडरस्टूड दिस पॉइंट? तो जरा एक क्वेश्चन लिख लीजिए कॉपी में, बड़े काम की चीज है। Why post office saving account deposit is not constituted in M1? Quickly चलिए, तो आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा सबको कि M1 में क्या क्या आएगा भाई। Currency with the public, bank का सेविंग और करंट अकाउंट, बैंक का जो पैसा आरबीआई के पास पड़ा है, एंड M2 में इन सबके साथ एक नई चीज आ जाएगी, saving account with post office. समझ में आ गया what is M2 children? चलिए let's get down to M3। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। लोग M1 पढ़ लेते हैं और खुश हो जाते हैं, जब M2 पढ़ते हैं तो उनको लगता है it is M1 plus something, M1 plus something, और M3 जब पढ़ते हो तो बच्चों को पता है क्या लगता है, sir it is M2 plus something. इतना आसान होता ना तो मैं हनुमान मंदिर के सामने कटोरा लेके बैठा होता, इतना आसान नहीं है। M3 is what? M1, पहले M1 फिर से लिखते हैं, ठीक है, मजा आएगा देखने में आपको। It is all currency held with individual and what firms plus saving account and current account with the banks plus RBI के पास कमर्शियल बैंक्स का जो डिपॉजिट पड़ा हुआ है वो, ये तो M1 हो गया चलन, M1 हो गया। इसमें मैं पोस्ट ऑफिस का सेविंग जोड़ दूं तो M2 बन जाएगा, but I am not suppose to add that. हमें क्या ऐड करना है?
बैंक की एफडी, सिंपल भाषा में बैंक की एफडी। तो ध्यान से सुनिएगा क्या क्या आएगा हमारे एम थ्री में चिल्ड्रन। एम थ्री में सो कॉल्ड ये आ जाएगा, एम थ्री में ये आ जाएगा, एंड चिल्ड्रन एम थ्री में ये आ जाएगा। बट एक वर्ड आपको नजर आ रहा है यहाँ पे लिखा हुआ, व्हाट चिल्ड्रन? नेट का मतलब क्या होता है? सर वो जाली वाला नेट जिसपे हम बैडमिंटन खेलते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हमने स्टेट बैंक में 500 करोड़ का फिक्स डिपॉजिट कराया, समझ में आ गया? स्टेट बैंक ने 200 करोड़ रुपए आगे फर्दर किसी दूसरे बैंक में फिक्स डिपॉजिट करा दिया। सर ऐसा क्यों? हमने 500 करोड़ स्टेट बैंक को दिया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कह रहा है हम आपको 8% इंटरेस्ट देंगे। इन्होंने कुछ पैसा लेंड कर दिया पब्लिक को एट 12%। तो मैंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को कितने पैसे दिए एफडी के बच्चों? 500 करोड़। इन्होंने 300 करोड़ रुपए आगे लोन दे दिया, कितने पैसे बचे इनके पास? ये 200 करोड़ रुपए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने एचडीएफसी को दे दिया एट 8.25% इंटरेस्ट। समझ में आई बात? तो बैंक में हमने एफडी की और बैंक ने आगे एफडी कहीं और कर दी। लॉजिक समझ में आ गया? अब गलती कहां पे होती है? आप 500 करोड़ की एफडी देख रहे हैं जो मैंने स्टेट बैंक में करवाई, और 200 करोड़ की एफडी देख रहे हैं जो स्टेट बैंक ने एचडीएफसी में कराई। स्टूडेंट्स कहेंगे सर टोटल 700 करोड़ की एफडी हुई है, is it true? Total FD कितने की है? मेरा पैसा ही दो जगह गया है, एक तो लोन बांट दिया और दूसरा एफडी करा दी दूसरे बैंक में। तो नेट का मतलब 700 में से 200 माइनस होगा, सिर्फ 500 को ही लेना है। तो इसको बोलते हैं डबल काउंटिंग का एरर। अभी आप नेशनल इनकम जैसा एक चैप्टर पढ़ेंगे तो मैं ये चीज आपको बताऊंगा। तो इट्स जस्ट लाइक दैट कि आपके पापा ने 1 लाख रुपए महीना कमाया, आपको ten thousand rupees pocket money दे दी, टोटल फैमिली इनकम क्या 1,10,000 हो गई? उसी 1 लाख के अंदर से तो 10,000 दिया है। तो ये गलती नहीं करनी है आपको। तो फिर से समझिए एम थ्री में क्या क्या आएगा। इंडिविजुअल और फर्म्स के पास जो करेंसी है ये आ जाएगी। सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट में जो पैसा पड़ा है बैंक में, पोस्ट ऑफिस में नहीं, वो आएगा। और बैंक में जो एफडीआर्स हैं वो वाला पैसा आएगा। तो लेमन लैंग्वेज में एफडीआर बोला जाता है, बैंकिंग भाषा में टाइम डिपॉजिट या टर्म डिपॉजिट बोला जाता है। मेरी बात पे भरोसा ना हो तो आज घर में मम्मी के लॉकर से एफडी सर्टिफिकेट निकाल के देखिएगा, उस पे टाइम डिपॉजिट या टर्म डिपॉजिट या फिक्स्ड डिपॉजिट रेसिप्ट लिखा होगा। अंडरस्टूड दिस? तो ये जो आपने स्ट्रक्चर पिछली क्लास में बनाया था, प्लीज इसके आगे मार्क कर लीजिए एम थ्री में क्या क्या जाएगा। Be quick.
Proceed further? चलिए अब आते हैं what is called as M four की तरफ। देखिए बच्चों, एम फोर की डेफिनेशन क्या है? एम थ्री वाला सारा डेटा आएगा इसके अंदर। फिर से लिखते हैं, currency held with individual and firms plus saving account and Kurkure account, that is current account. कहां पे होगा ये? बैंक में। एंड आरबीआई के पास कमर्शियल बैंक्स के जो डिपॉजिट्स हैं वो आ जाएंगे। इतनी बात समझ में आ रही है? एंड चिल्ड्रन एम थ्री में क्या आ रहा था? और एफडीआर केप्ट विद बैंक्स। और नई चीज क्या आ जाएगी? पोस्ट ऑफिस का FDR as well as saving account. लगभग सभी कुछ आ गया, लगभग सभी आ गया। कैश ले लिया पूरा आपने, बैंक का सेविंग और करंट अकाउंट ले लिया, बैंक ने जो पैसे आरबीआई के पास रखे हैं वो भी ले लिए, बैंक का फिक्स्ड डिपॉजिट भी आ गया, पोस्ट ऑफिस का टोटल डिपॉजिट, व्हाट टोटल मतलब सेविंग भी और करंट भी। सिर्फ क्या छूटा है? नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स। ये पैसा post office core central government को देता है, ये पैसा और कहीं इस्तेमाल नहीं हो सकता। यहां लिखा एनएससी है, but hand in hand public provident fund, Sukanya Samriddhi Yojana, इन सबके पैसे भी एम फोर में नहीं आते। क्यों नहीं आते? एनएससी का पैसा पांच साल से पहले मिलेगा नहीं। आप उल्टी कसरत कर लीजिए, हड्डी काट के लीवर निकाल के मोदी जी के सामने रख दीजिए, पैसा वापस नहीं मिलेगा। सर अगर वो मर जाए इंसान जिसके नाम पे नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट हो, तब भी नहीं मिलेगा। देयर आफ्टर प्रोविडेंट फंड का पैसा पंद्रह साल से पहले आपको नहीं मिलने वाला। सुकन्या समृद्धि योजना, ये पैसा भी बच्चों फिफ्टीन ईयर से पहले आपको नहीं मिलेगा। सुपर ब्लॉक है इसके ऊपर, क्या है? सुपर ब्लॉक। तो ये बहुत ही बेकार लिक्विड इन्वेस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट अच्छा है, लिक्विडिटी नहीं है। पंद्रह साल आपको वेट करना पड़ेगा। दैट्स वाई सर इसको एम फाइव में लिख दें क्या? आरबीआई आपको फोन करके बुला लेगा कल सवेरे, आओ प्रभु कहाँ थे, तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे। लॉजिक समझ में आया कि नहीं? लॉजिक समझ में आया कि नहीं? गॉट इट क्लियर? तो ये पैसा एम फाइव में जा सकता है, बट अभी धरती पे ऐसी डेफिनेशन नहीं बनी। ध्यान से ट्वेल्थ पढ़ लीजिए, ग्रेजुएशन करिए, पोस्ट ग्रेजुएशन करिए, पीएचडी करिए, रिसर्च करिए और इसको एम फाइव में डाल दीजिए, तो आपके नाम के आगे डॉक्टर लग जाएगा। तब लोग पांच डेफिनेशन पढ़ेंगे, M one, M two, M three, M four and M five. But आज तक दुनिया में एम फाइव नहीं बना, बट अगले जन्म में कभी बनेगा तो मेरे को याद जरूर रखिएगा। Okay, so please update this children. और मैं यहां पे लिख भी देता हूं क्या क्या आएगा। भाई ये आएगा एम फोर में।
ये भी आएगा M4 में, ये भी आएगा M4 में, इनको छोड़ के ये भी आ जाएगा M4 में। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? तो आपसे पूछ सकते हैं टीचर्स आपका इंटेलेक्ट टेस्ट करने के लिए, why national saving certificates, provident fund deposits, then Sukanya Samriddhi Yojana deposits are excluded from M4 because they have a very long term maturity period where you get back your money. 15 साल से पहले आपको पैसे नहीं मिलेंगे। लोन मिल जाता है सेवेंथ ईयर ऑनवर्ड्स सिर्फ पीपीएफ में, बट वो भी 7 साल आपको वेट करना पड़ेगा। समझ में आ गया? तो अब अगर घर में मम्मी से कोड वर्ड में बात करनी है, सामने नौकरानी है उसको नहीं पता चलना चाहिए, तो आप मम्मी से बोल सकते हैं I want to make some expense, kindly reduce M one. Mummy समझ जाएँगी घर में जो पैसा पड़ा है उसमें से मांग रहे हैं। अगर आप बोलेंगी kindly reduce M one, M two, M three और एम फोर, मम्मी समझ जाएँगी सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट से बोल रहे हैं। समझ में आ गया? फिर आप मम्मी से पूछेंगी हमारी शादी के लिए कितना एम फोर आपने रखा हुआ है, मतलब कितनी एफडी वगैरह बनवा के रखी है, कोड वर्ड। समझ में आया कि नहीं? पापा से पैसे मांगने ऐसे ही बोल सकते हैं, जरा गवर्नर साहब की एक चिट्ठी दे दीजिए ग्रीन कलर की, समझ जाएँगे पांच सौ रुपए का नोट आप मांग रहे हैं। पिंक कलर की गवर्नर साहब की चिट्ठी दे दीजिए, ममा will understand की टू थाउजेंड रुपीज मांग रहे हैं। तो नौकरों को पता नहीं चलेगा, बट अगर उन्होंने मेरा यूट्यूब चैनल देखा है, लाइक किया हुआ है, तो वो भी समझ जाएँगे ये बात। ओके, चलिए कॉपी कर लीजिए, कॉपी। तो ये बातें सबको समझ में आ गई, सारे तरीके के डिपॉजिट समझ में आ गए। तो एक क्वेश्चन ये भी लिख लीजिए, why NSC, PPF, SSY are excluded from money supply. अब बच्चे कहेंगे सर अभी आप बोल रहे थे M one, M two, M three, M four में नहीं आता वगैरह, मनी सप्लाई में नहीं आता। अरे वही तो बात हुई भाई, why they are excluded from money supply. तो आंसर होगा because they have no oblique poor oblique worst liquidity, no oblique poor oblique worst liquidity. समझ में आ गई बात? Be quick, be quick. तो M one, M two, M three, M four समझ में आ गया। आपके सामने एक न्यूमेरिकल आ रहा है चिल्ड्रन, थोड़ा सा मेरे को पेज साइज रिड्यूस करना पड़ेगा। चलिए, is it visible to everybody children? Numerical visible to everybody? चलो, तो सबसे पहले हम एम वन कैलकुलेट करेंगे, then we'll calculate M two, then we'll calculate M three and then we'll calculate M four. I doubt कि शायद आपके स्कूल लेवल पे न्यूमेरिकल आपको कराए गए होंगे, टीचर्स आर लीस्ट इंटरेस्टेड, कुछ पढ़े लिखे होते हैं वो करा देते हैं। चलो लेट्स स्टार्ट। एम वन कैलकुलेट करते हैं बच्चों। करेंसी विद द पब्लिक आएगा एम वन में? करेंसी विद द पब्लिक आएगा, लिख दीजिए eighty four thousand. Demand deposit with banks एम वन में आएगा? नहीं आएगा? अरे भाई मैंने पढ़ाया आपको, आएगा। देखिए भाई क्लास करने के बाद कॉपी पढ़नी पड़ेगी और क्लास अटेंड करने से पहले एक बार रिवाइज करना पड़ेगा। ये रेस्टोरेंट नहीं है, गए तो फ्रेश मिलेगा, पढ़ाई में सब बासी होता है। अदर डिपॉजिट्स विद आरबीआई, अब कुछ बच्चे पता है मेरे को क्या क्वेश्चन करते हैं, सर अदर डिपॉजिट मेरी मम्मी ने पैसा आरबीआई में डिपॉजिट किया सर वो भी जुड़ेगा। भाई आपकी मम्मी पैसा नहीं डिपॉजिट कर सकती है आरबीआई में। आरबीआई में कमर्शियल बैंक्स पैसा डिपॉजिट करते हैं, financial institutions, insurance companies, banking institutions, LIC, Muthoot finance वगैरह को परमिशन होती है। मेरे आपके या बिजनेस कम्युनिटी को भी आरबीआई में डायरेक्ट डिपॉजिट करने की परमिशन नहीं होती, तो ये भी आएगा। पोस्ट ऑफिस वाला आएगा बच्चों एम वन में, बैंक में जो एफडी करवाई है और पोस्ट ऑफिस का सेविंग अकाउंट नहीं आएगा। जोड़ लीजिए, get me the answer, one lakh fifty five thousand. चलिए eighty four thousand plus sixty eight thousand plus three six one two, one double five six one two. समझ में आया कि नहीं? पक्का? M one, M two, M three, M four सब कुछ पढ़ाया जाता है, बच्चे सब पढ़ते हैं। एग्जाम में एमसीक्यू में यही नहीं आता, पढ़ाते थ्योरी में है, पूछते न्यूमेरिकल है। धोखेबाज कहीं के, धोखेबाज बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन, समझ में आ गया? या काउंसिल फॉर धोखेबाज स्कूल सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन। तो ये धोखेबाज नहीं है, ये एप्लीकेशन टेस्ट करते हैं बच्चों। समझ गए सब लोग? एम टू याद है ना क्या क्या आएगा एम टू में? चलो याद है ना एम टू में क्या क्या आएगा? चलिए लेट्स कंटिन्यू। सो चलन एम टू में एम वन वाली सारी बातें आएँगी, तो मैं सीधे सीधे one five five six one two यहां लिख लेता हूं। और क्या आता था एम टू में? एम टू में और क्या क्या आता था आपके सामने है सर, ये सब तो आप ले ही चुके हैं। पोस्ट ऑफिस का सेविंग अकाउंट, और कुछ आता है एम टू में? No, not at all, not at all, not at all. तो पोस्ट ऑफिस का सेविंग अकाउंट कितना है बच्चों? फाइव फाइव टू एट। बस इजी है, कैलकुलेट कर लीजिए। One six one one four zero. Understood? Understood? काफी बच्चे लेन बोलते हैं सर इकोनॉमिक्स तो थ्योरी है ना, मैंने कहा बुक में, बट पढ़ने में थ्योरी प्रैक्टिकल अप्लाइड सब है। चलिए एम टू भी आ गया। अब क्या कैलकुलेट करेंगे? एम थ्री। चलिए देखिए बच्चों एम थ्री भी स्टार्ट किससे हो रहा है? एम वन। तो भाई एम वन का तो मैं पूरा आंसर एज इट इज लिख लेता हूं। ओके, और क्या लिखा था हमने?
पोस्ट ऑफ़िस का सॉरी बैंक का एफडीआर बैंक का एफडीआर कितना है बैंक का FDR two double zero Shahrukh Khan. लोग बोलेंगे, सर, ये क्या है? शाहरुख खान का फेवरेट नंबर है ट्रिपल फाइव नहीं पता आप लोग को? अरे, क्या आप लोग जनरल नॉलेज रखते हैं भाई? Triple five is his favourite number मैंने एक बार उनसे पूछा था, आपने अपना नंबर ऐसा क्यों लिखा? क्या सर, मेरे ज़िंदगी में कोई पचपन परसेंट से ऊपर नंबर ही नहीं आया। तो मैंने ट्रिपल फाइव लिख लिया। चलिए one five five six one two plus two double zero triple five. It's how much three lakh fifty six thousand one sixty seven. Done this much M four में क्या क्या आ रहा था बच्चों? स्टार्टिंग कहाँ से हो रही थी? एम थ्री एम थ्री क्या है आपके पास? Three five six one six seven plus what sir यही एक बचा बेचारा। अकेले था अपने घर में, इसको भी घुमा देते हैं थोड़ा सा। Plus twenty two five hundred it's three seven eight six six seven आप ये भी बोल सकते हैं this is the total money in the country गलत गलत गलत। Total money supply in the country कुछ नोट आरबीआई के पास अभी भी पड़े हैं, जो बाज़ार में सर्कुलेट नहीं हो रहे। सर, वो क्या है? उसको भी जोड़ लेंगे। क्या बन जाएगा? स्टॉक क्या बन जाएगा? स्टॉक तो जरा एक नोट लिख लीजिए कॉपी में, मज़ा आएगा लिखने में। M four plus currency held with RBI not in circulation. I repeat, M4 plus currency held with RBI not in circulation is total stock of currency rather supply.
No, sir.
चलिए।
No, sir. No, sir.
तो सो कॉल्ड यहाँ पे और तो कुछ बस बचा नहीं है। I hope so I have covered everything in what is called as अपना सपना मनी मनी ठीक है? चलिए। तो बच्चों ये मनी चैप्टर का टेस्ट मैं आपका शेड्यूल करूँगा प्रोबेबली बाय कमिंग वीकेंड आपको टेस्ट के लिए मैं सिर्फ़ बारह घंटे पहले इन्फॉर्म करूँगा। गॉट it clear तो ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। पढ़ाई दनादन चालू कर दीजिए। कुछ एक दो एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। That is not given anywhere in CBSE books but मेरी कुछ आदत रही है शुरू से एक्स्ट्रा पढ़ने और पढ़ाने की तो definitely it should be shared with you okay तो एक बार सरसरी निगाह से देख लेते हैं। बार्टर सिस्टम सबको आता है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? दोस्त को अपने घर बुला लीजिएगा झाड़ू लगाने के लिए और उसके घर जाके कुकिंग कर दीजिएगा। It is सहेले को या सहेली को अपने घर बुला लीजिएगा, मतलब लड़कियों के लिए सहेली और लड़कों का जो दोस्त होता है वो सहेला, घर बुला लीजिएगा झाड़ू पोछे बर्तन के लिए, और उसके घर चले जाइएगा इलेक्ट्रिसिटी रिपेयरिंग के लिए। तो इट इज बार्टर सिस्टम। क्योंकि आप मेरे स्टूडेंट हैं तो थोड़ा हाई लेवल पे चलेंगे आप। मीनिंग ऑफ मनी वगैरह हम पढ़ चुके हैं, kinds of money already we have done, ये नोट आपने देखे होंगे। तो functions of money already we have done, primary secondary contingent. ये किनले मिनरल वाटर का नाम सुना होगा आपने, इनका उससे कोई लेना देना नहीं है। गॉट इट? कुछ लोग सोच होंगे डेविड किनले का इससे लेना देना है, ऐसा कुछ नहीं है। सेकेंडरी फंक्शंस भी कर चुके हैं और ये कंटिजेंट टाइप भी कर चुके हैं हम लोग, तो इसमें कुछ नया नहीं है। Importance of money already done children, already done. Components of money supply भी हो चुका है, M one, M two, M three and M four. एक पते की बात आपको और बताता हूं, ये अभी M one, M two, M three, M four है चिल्ड्रन, जो एक पुरानी डेफिनेशन थी जो अब बच्चों को नहीं पढ़ाई जाती, that was M zero, M one, M two, M three. तो एम जीरो को एम वन कर दिया गया है, एम वन को एम टू कर दिया गया है, एम टू को एम थ्री और एम थ्री को। कुछ लोग बोलते हैं कि ये नई डेफिनेशन है, गॉट इट क्लियर? तो अभी ऐसा कुछ नहीं है। चलिए एक टॉपिक लिखिए अपनी कॉपी में, impact of inflation and deflation, impact of inflation and deflation on money supply. Impact of inflation and deflation on money supply. इसमें मैं दो चीजें आपको बताना चाहता हूं। I hope so everybody knows inflation शब्द का मतलब क्या होता है। बच्चों इन्फ्लेशन शब्द का मतलब पता है क्या होता है? मार्केट में चीजों के दाम बढ़ रहे हैं। क्यों बढ़ रहे हैं? कुछ सेक्शन ऑफ द सोसाइटी के लोगों के पास बहुत पैसा है, बहुत ज्यादा, और वो जब बाजार में सामान खरीदने जाते हैं तो जरा भी नेगोशिएट नहीं करते। As a result what happens, I repeat, as a result what happens, shopkeeper उनको सामान महंगे में बेचता है और ये ग्रुप बहुत बड़ा होता है, तो शॉपकीपर की आदत होती है कि सबको हम महंगे में ही सामान बेचेंगे। तो who suffers the most? The middle class मेरे जैसा, एंड द पुअर कम्युनिटी जिनके पास पैसे नहीं होते हैं, उनको भी चीजें महंगे में ही शॉपकीपर बेचने की कोशिश करता है। तो इन्फ्लेशन इज अ और the period of, simply speaking what children, rising prices. तो मार्केट में दाम दनादन बढ़ता है। गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए बच्चों, या गवर्नमेंट को फॉरेन ट्रैवल करना चाहिए इनके मिनिस्टर्स को? Answer, government should make take some effort और फॉरेन ट्रेवल्स।
Take some effort. और डिफ्लेशन क्या होता है sir? Period of falling prices. So market में गुड्स की शॉर्टेज है, ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, गुड्स की शॉर्टेज है, बट लोगों के पास पैसे बहुत हैं, बट सामान है ही नहीं उतना। तो 10 कार्स अवेलेबल हैं पूरी कंट्री में, खरीदने वाले 500 लोग हैं। क्या कार वाला डिस्काउंट देगा? वो 10 गुना पैसा भी चार्ज करेगा। That's a period of inflation. कहने का मतलब too much money chasing too less goods and services. पैसा बहुत है, पैसा बहुत है, बट गुड्स एंड सर्विसेज लोगों के खरीदने के लिए अवेलेबल नहीं है। इन्फ्लेशन का मतलब समझ में आ गया? थोड़ा बहुत इन्फ्लेशन अच्छा है, चार पांच परसेंट, चार परसेंट चले अच्छा है। पंद्रह बीस परसेंट अगर इन्फ्लेशन होगा तो लोग मर जाएँगे। क्यों मर जाएँगे? आत्महत्या कर लेंगे। लोगों की कमाई बढ़ रही है एनुअली चार परसेंट के हिसाब से, जितनी मेरी सैलरी पिछले साल थी इस साल चार परसेंट बढ़ गई, बट बाजार में महँगाई बढ़ी है पंद्रह परसेंट, तो मैं कहाँ से और पैसे लेके आऊँगा? चोरी डकैती की जाएगी। तो इन्फ्लेशन थोड़ा बहुत तो अच्छा है, बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए। सर ये बढ़िया है sir, it's a period of, क्या डिफ्लेशन अच्छा है? हाँ सर, सामान का दाम गिर रहा है, सब कुछ सस्ता हो रहा है। भाई सब कुछ सस्ता हो रहा है मतलब शॉपकीपर को अपना आउटपुट सस्ते में बेचना पड़ रहा है फैक्ट्री वाले को। सामान ढेर सारा रखा है, दुकान पे कोई खरीदने नहीं आ रहा, बेचारा किस्मत का मारा मक्खी मार रहा था। दस यूनिट दुकान में पड़ी हुई है, खरीदने वाले दो कस्टमर हैं, वो भी नेगोशिएट कर रहे हैं। क्या करेगा शॉपकीपर बेचारा? दाम कम कर देगा, he would reduce the price. जब बेचारा प्राइस रिड्यूस करेगा तो उसका प्रॉफिट मार्जिन कम होगा, प्रॉफिट मार्जिन कम होगा तो मुन्ना मैकेनिक को क्या बोलेगा, राजू पेंटर को क्या बोलेगा, नौकरों को क्या बोलेगा, भैया हमारा आपका साथ आज ही तक का था, अब कल से तुम्हें जॉब पे आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भैया मेरा प्रॉफिट ही नहीं है, मैं तेरे को तनख्वाह कहाँ से दूँगा। क्या होगा? अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। उस राजू कारपेंटर के बच्चे कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ते थे, अब वो अपने बच्चों की स्कूल की फीस नहीं दे पाएगा, वो अपने बच्चों का एडमिशन विड्रॉ कर लेगा। ढेर सारे लोग जब इस तरह के हो जाएँगे, बच्चे स्कूल विड्रॉ करेंगे, principal of the school would say what to the teacher, मैं कल से इनको पढ़ा लूँगा, तुम्हारे आने की जरूरत नहीं है। टीचर वुड बी अनएम्प्लॉयड। अब टीचर अनएम्प्लॉयड हो गया तो टीचर की कार की ईएमआई कहाँ से आएगी? बैंक वाले कार उठा के ले जाएँगे, ईएमआई कार की आनी बंद। नई गाड़ियाँ बिकेंगी नहीं क्योंकि लोगों के पास पैसे है नहीं। तो जब बिकेंगी नहीं गाड़ी तो फैक्ट्री में employment of factors of production, workers, mechanics, engineers, it will also go सर रोना आ रहा है, सर रुलाइए मत, सर हम समझ गए। उसकी भी नौकरी गई वहाँ से। सर भगवान से जाके मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारे में एक ही प्रार्थना करेंगे, हे प्रभु never bring this period of deflation, always keep mild inflation चार पाँच परसेंट वाला। समझ में आया कि नहीं? पक्का? तो जब लोग कुछ अनपढ़ टाइप के मेरे साथ बोलते हैं क्या सरकार कर रही है, आए दिन दाम बढ़े जा रहा है, बिल्कुल बढ़ना चाहिए, क्योंकि दाम गिरेगा तो आप गिर जाएँगे और गिरते गिरते कब्र में चले जाएँगे। समझ में आया? तो व्हाट इज गुड, इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन? हाँ, थोड़ा बहुत माइल्ड इन्फ्लेशन इज गुड। समझ में आ गया? अब यहाँ पे इंपैक्ट क्या होता है मनी सप्लाई पे, ध्यान से सुनिएगा। बाजार में लोगों के पास बहुत पैसा है और वो लोग गुड्स खरीदने तो जा रहे हैं, बट बाजार में गुड्स उतने है ही नहीं, तो they will be buying goods at high price. और गवर्नमेंट ने बोला और नोट छापो, और नोट छापो, और नोट छापो, जिसको पैसे की जरूरत नहीं है उसको भी दे डालो। ऑलरेडी मार्केट में गुड्स की शॉर्टेज है, दाम ऑलरेडी बढ़े हैं, Munna Halwai, Raju carpenter, everybody is getting loan at very easy terms and conditions from the bank. बाजार में वैसे ही सामान नहीं है। राजू हलवाई, मुन्ना मैकेनिक, कल्लू कारपेंटर, ये सब भी बाजार जा रहे हैं, कार खरीदने जा रहे हैं, गाड़ियाँ हैं ही नहीं, इनके पास पैसे हैं, इनके पास पैसे हैं, तो कार के शोरूम वाला क्या करेगा, कार का प्राइस और बढ़ा देगा। बट क्या कार अवेलेबल है? नहीं है। तो क्या गवर्नमेंट ने सही काम किया? उन्होंने आग में घी डाल दिया। तो अगर आपसे हिंदी के टीचर पूछें आग में घी डालने का मतलब क्या है, तो आप बताएँगे सर इन्फ्लेशन के टाइम पे मनी सप्लाई बढ़ा देना, इन्फ्लेशन के टाइम मनी सप्लाई बढ़ा देना। एक तो पैसे, अ, पहले ही दाम बढ़ा हुआ है चीजों का, चीजें ऑलरेडी बाजार में महँगी हैं, बैंक और पैसा दिया जा रहा है, और पैसा दिया जा रहा है, और पैसा दिया जा रहा है, लोग और पैसा लेके बाजार जाएँगे बट सामान है ही नहीं। तो what government should do, money supply को रेस्ट्रिक्ट करें या और अवेलेबल कराएँ, सिंपल एज दैट। समझ में आया कि नहीं? डिफ्लेशन इज अ पीरियड जहाँ पे दाम गिर रहे हैं चीजों के। क्यों सर? कस्टमर ही नहीं आ रहा दुकान पे। कस्टमर क्यों नहीं आ रहा? पैसे नहीं है बेचारे के पास। Who will give money? RBI. Government will give money. How? Government RBI को बोलेगी भाई आप मनी सप्लाई बढ़ाइए, लोगों को कंट्री में ज्यादा से ज्यादा लोन दीजिए, लोगों के पास पैसा आएगा, वो बाजार जाएँगे, लोन पे कार खरीदेंगे। तो जो गाड़ी नहीं बिक रही है, एक्सेस स्टॉक ऑफ कार्स की वजह से दाम गिरा के बेचना पड़ रहा है शोरूम वाले को, बेचारे को दाम नहीं गिराना पड़ेगा, क्योंकि 10 गाड़ियाँ शोरूम में हैं, खरीदने वाले सिर्फ दो लोग। अब खरीदने वाले आठ और पहुँच गए। क्या कार सस्ते में बेचनी पड़ेगी? नो, क्योंकि अब कस्टमर आ रहा है। तो डिफ्लेशन के केस में मनी सप्लाई को बढ़ाना पड़ता है, नोट और छापने पड़ते हैं। समझ में आ गया? तो अभी आपने देखा होगा कंट्री में बैंक्स में रेट ऑफ़ इंटरेस्ट जो है लोन का चिल्ड्रन क्या कर दिया? बढ़ा दिया, क्योंकि बैंक नहीं चाहता कि लोग लोन लें, क्योंकि ऑलरेडी बाज़ार में पैसा बहुत चल रहा है। Got it clear? लोग और लोन लेंगे और प्रॉपर्टी खरीदेंगे। प्रॉपर्टी डीलर्स के पास कस्टमर की कमी नहीं है, उनके पास प्रॉपर्टी नहीं है बट खरीदने वाले हैं। और लोन लेके आ जाएँगे तो प्रॉपर्टी का प्राइस और बढ़ जाएगा, तो बेचारे गरीब लोग नहीं खरीद पाएँगे महँगी प्रॉपर्टी। समझ में आ गया? ये सब बातें बैंकिंग में और टैक्सेशन में हम लोग करेंगे। तो ये सबको समझ में आ गया how inflation is defined and क्या करना चाहिए मनी सप्लाई को इन्फ्लेशन के टाइम पे। समझ में आ गया? समझ में आ गई बात? पक्का? चलिए, तो वीडियो अपलोड हो जाएगा, अच्छा लगेगा तो अंगूठा छाप अंगूठा दिखा दीजिएगा। कोई डाउट हो तो प्लीज पूछ लीजिए।